दोस्तों स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम कोई भी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स के ऊपर बात नहीं करने वाले हैं, बल्कि इस वीडियो को इसके लिए बनाया जा रहा है कि इस यूट्यूब चैनल ने 50,000 सब्सक्राइबर को कंप्लीट कर लिया है। तो आप लोगों को दिल से thank you कहने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि किसी भी यूट्यूबर्स के लिए 50,000 सब्सक्राइबर हो गया तो 1 लाख सब्सक्राइबर हो गया, वो उनके लिए शुरुआत के टाइम पे एक बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है। वो बहुत सारे videos बना के, बहुत सारा चीज़ पढ़ के आप लोगों को नॉलेज डिलीवर करते हैं। उसके बाद आपको अगर उनका वीडियो अच्छा लगता है तब आप उनके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो कहीं ना कहीं मेरा भी कोई वीडियो आपको अच्छा लगा होगा एंड आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है एंड बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब करके फाइनली 50,000 सब्सक्राइबर का जो माइलस्टोन होता है उसको कंप्लीट करवा दिया है। तो आप लोगों को फिर से दिल से thank you कहना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरे 50,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दिया। उसके अलावा यहाँ पे आज 26 जनवरी है, तो आपको आप सब लोगों को 26 जनवरी की हार्दिक शुभकामनाएं भी कहना चाहता हूं। और अगर आप मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके कर सकते हैं, क्योंकि आप कोई भी कमेंट करते हैं तो जो भी यूट्यूबर्स होते हैं उनको अच्छा लगता है, उनको लगता है कि कहीं ना कहीं वो वीडियो बना रहे हैं, वो और मोटिवेटेड होते हैं। अगर आप उनको कमेंट करके उनका जो मोटिवेशंस बढ़ाते हैं तो उनके जो रिसर्च होता है, जो भी वो videos डिलीवर करते हैं, उसमें और भी इफिशियंसी आती है। तो अगर आप चाहें तो मुझे भी कॉन्ग्रेचुलेशंस करके नीचे कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा अगर मैं ये भी बता दूं कि अभी तक हमने अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर किस किस टाइप के videos को डिलीवर किए हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं बता दूं कि यहाँ पे हमारा जो Post Office का वीडियोस है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। उसके अलावा यहाँ पे जो एलआईसी का वीडियोस होता है, जो एलआईसी का स्कीम्स होता है, उसके ऊपर भी हम videos बनाते हैं, तो उस पर भी ठीक ठाक रिस्पॉन्स आता है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप होम लोन लेने जाते हैं तो क्या क्या इंपॉर्टेंट बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, उसके ऊपर भी मैंने videos बनाया हुआ है। अगर आप पर्सनल लोन लेने जाते हैं तो क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें होती है, आपको कितना पर्सनल लोन लेना चाहिए, तो ये सारे चीज़ों के ऊपर भी मैंने videos बना रखा है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप कोई हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी परचेस करते हैं तो हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी परचेस करते समय कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड कंडीशंस होता है, तो वो क्या क्या टर्म्स होता है उसके ऊपर भी मैंने videos बना रखा है। इस तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट topics के ऊपर मैंने videos बना रखा है। बेसिकली इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको फाइनेंस से रिलेटेड काफ़ी नॉलेजेबल videos मिलते हैं, तो इस तरीके का videos अभी तक हम शेयर करते आ रहे हैं। और यहाँ पे हमने एक website भी लॉन्च किया है जिसका नाम है फाइनेंस फंड डॉट इन, जहाँ पे आपको फाइनेंस से रिलेटेड फॉर एग्जांपल एलआईसी का स्कीम्स हो गया, या तो Post Office का स्कीम्स हो गया, या तो जो लोन्स होते हैं, तो ये सारे टॉपिक से रिलेटेड आपको हिंदी लैंग्वेज में वहाँ पे आर्टिकल्स देखने मिल जाएंगे, तो आप उस आर्टिकल्स को भी पढ़ सकते हैं। तो जो finance fund dot in website है उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो आप सिंपली गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं फाइनेंस फंड डॉट इन, तो वहाँ पे आप हमारे Website पे जाके जो भी फाइनेंस के अलग अलग इन्वेस्टमेंट स्कीम्स वगैरह हैं या तो जो भी लोन्स वगैरह है, तो वो सारे आर्टिकल्स को भी आप पढ़ सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं फ्यूचर के videos की बात कर लूँ तो यहाँ पे आने वाले टाइम में जो भी अपना पुराना स्कीम्स है Post Office का या तो एलआईसी का या तो जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स होता है एंड जो भी फाइनेंस के ऊपर videos होता है नॉर्मल तरीके का, वो तो आपको इस चैनल पे देखने मिलेगा ही मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे आने वाले टाइम में आपको Mutual Fund के ऊपर भी काफ़ी डिटेल videos देखने मिल सकते हैं कि Mutual Fund क्या होता है, Index Fund क्या होता है, ETF क्या होता है, क्योंकि जो भी फिक्स इंस्ट्रूमेंट होता है इन्वेस्टमेंट जहाँ पे आप करते हैं, फॉर एग्जांपल FD या तो Post Office का स्कीम्स, तो वो तो काफ़ी सेफ इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन यहाँ पे आप ज़्यादा पैसा नहीं बना सकते। अगर आपको ज़्यादा पैसा बना है बनाना है इन्वेस्टमेंट करके तो यहाँ पे आपको शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा, इक्विटीज के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना ही पड़ेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले हम डायरेक्टली पैसा इन्वेस्ट नहीं करेंगे, सबसे पहले हम समझेंगे कि Mutual Fund में किस तरीके से पैसा इन्वेस्ट किया जाता है, Index Fund, ETF वगैरह, वहां पे आप सेफली कैसे पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां पे आप कम रिस्क लेके अच्छा रिटर्न्स अर्न कर सकते हैं। उसके बाद हम स्टॉक मार्केट के ऊपर भी बात करेंगे, तो आने वाले जो आने वाला हमारा वीडियोस होगा तो ये सारे topics के ऊपर भी आपको videos देखने मिल सकते हैं। यानी कि फाइनेंस के ऊपर मैं पूरा मेहनत करूंगा कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करूंगा। और फिर से जाते जाते मैं आपको कहना चाहता हूं कि आपको फिर से दिल से thank you कहना चाहता हूं कि आपने मेरे 50,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा दिए। जय हिंद दोस्तों।